आए हो निभाने को जब किरदार जमी पर, कुछ ऐसा कर चलो कि जमाना मिसाल दे। दोस्तों, हमारा जीवन हमें सिर्फ एक बार मिला है, हमारा जन्म दोबारा फिर से नहीं होगा। सात जन्म की बात तो सिर्फ कहने की बात है, एक ही जन्म में हमको कुछ करके दिखाना होगा। उसके लिए हमें लगातार चलना होगा। जैसे एक नदी अपने उद्गम स्थल से अपने लक्ष्य सागर को प्राप्त करने के लिए लगातार चलती रहती है, उसी प्रकार हमें अपने एकमात्र लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। कांटों में रहकर भी फूलों की तरह महकना सीखो। कांटों में रहकर भी फूलों की तरह महकना सीखो। कीचड़ में रहकर भी कमल की तरह खिलना सीखो। जो परिस्थितियों से घबरा जाए वो सफल हो नहीं सकता। जो परिस्थितियों से घबरा जाए वो सफल हो नहीं सकता। राख में रहकर भी अंगारों की तरह दहकना सीखो। हमारे अंदर वो बल है जो सभी परेशानियों को सीना तान कर झेल सकने की शक्ति देती है। भले ही हमें कितनी भी बाधाएं झेलनी पड़े, हमें रुकना नहीं पड़ेगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करना ही होगा। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है। हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। समय हमेशा चलता रहता है, इसलिए दुनिया का हर इंसान समय का गुलाम होता है। हमेशा हमारे आसपास हवा चलती रहती है, इसलिए दुनिया का कोई भी जीव हवा के बिना जीवित नहीं रह सकता है। प्रकृति का नियम है, अगर आप भी कुछ भी लक्ष्य पाना चाहते हो तो खुद से वादा करो कि कभी रुकोगे नहीं, क्योंकि आपके शरीर का हर अंग सिर्फ आपके लिए रहता चलता है। जब सब आपके साथ चल रहे हैं तो आप क्यों रुके हैं? उठो और तब तक चलो जब तक अपने लक्ष्य को न प्राप्त कर लो। आपके अंदर वो हर ताकत है जिससे आप अपने लक्ष्य को पा जाओगे, क्योंकि किसी ने खूब कहा है, खुदी से खुद का अंदाजा नहीं होता, खुदी से खुद का अंदाजा नहीं होता, बाहर आने से पहले फूल भी ताजा नहीं होता। कोशिश करते रहोगे तो जान जाओगे, कोशिश करते रहोगे तो जान जाओगे, मुकद्दर का हमेशा बंद दरवाजा नहीं होता।
जो लोग अपना लक्ष्य केवल इसलिए छोड़ देते हैं कि इसके लिए उन्हें बहुत चलना पड़ेगा, क्या ऐसे लोग कभी जीवन में सफल हो पाएंगे? शायद कभी नहीं, क्योंकि सफलता बलिदान मांगती है, बलिदान आपके सुखों का। अगर आप अपने सुख और नींद का त्याग नहीं करोगे तो सफलता कहाँ से मिलेगी? जिनके होठों पे हंसी पाँव में छाले होंगे, जिनके होठों पे हंसी पाँव में छाले होंगे, वही लोग अपने मंजिल को पाने वाले होंगे, वही लोग अपने मंजिल को पाने वाले होंगे। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट करके ज़रूर बताइए और थोड़ा सा भी उपयोगी लगे तो इसे शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।